नमस्कार दोस्तों, आइए हम लोग अपने करंट अफेयर सीरीज में जो यूपीएससी प्री और मेंस के संदर्भ में चर्चा कर रहे हैं, उस करंट अफेयर के सीरीज में हम लोग बातें करते हैं। जो आज का हम लोग का टॉपिक है, टॉपिक ये है कि इंडिया चाइना रिलेशन जो बहुत महत्वपूर्ण है, इंडिया चाइना रिलेशन के संदर्भ में जो कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध विषय पर आधारित है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध विषय पर आधारित है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध। यह न्यूज क्या है? न्यूज यह था कि भारत के विदेश मंत्री अभी हाल ही में QUAD सम्मेलन में भाग कर, भाग लेने के लिए गए थे। जिस सम्मेलन में उन्होंने अपनी बात रखा है, उन्होंने कहा है कि चीन से भारत का जो संबंध है वो खराब है और इस समाधान के लिए किसी तीसरे जरूरत की, किसी तीसरे देश की जरूरत नहीं है। तो इसलिए न्यूज चर्चा का विषय बन जाता है। तो आइए थोड़ा सा हम लोग जिस सम्मेलन में भाग लिए हैं हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब, तो उस सम्मेलन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि QUAD समूह क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। QUAD समूह, देखिए QUAD जो है ना, यह भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान का एक समूह है, ठीक है। सभी चारों राष्ट्र लोकतांत्रिक होने के कारण, चारों राष्ट्र लोकतांत्रिक हैं होने के कारण इनकी एक समान जो है आधार भूमि है और यह निर्बाध यानी बिना किसी बाध्य के समुद्री व्यापार और सुरक्षा के साझा हित का भी समर्थन करते हैं। और आपको ये बात पता है कि भारत का जो व्यापारिक गतिविधियां है बड़े पैमाने पर समुद्री व्यापार के माध्यम से होता है। इस वजह से यह चारों देश जो है, चाहे आप भारत को ले लीजिए, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया और जापान, एक अपना समूह के निर्माण के रूप में, QUAD समूह के रूप में कार्य करते हैं। इसका उद्देश्य क्या है, इस QUAD समूह का उद्देश्य क्या है, यह महत्वपूर्ण है। देखिए, QUAD समूह का उद्देश्य है कि मुक्त और स्पष्ट और समृद्ध जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र है, खास करके जो हिंद महासागर और जो दक्षिण चीन सागर का एरिया है, उसके संदर्भ में कि इनका उद्देश्य है कि वहाँ पे एक मुक्त, स्पष्ट और समृद्ध क्षेत्र सुनिश्चित करना, क्योंकि वहाँ पर चाइना की जो दखल अंदाजी है वो बढ़ता ही जा रहा है, जिसके वजह से यह चारों देश भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान ने मिलकर एक समूह का निर्माण किया था, QUAD समूह। ठीक है, अगर बात किया जाए तो वस्तुतः QUAD का जो विचारधारा है ना, जो QUAD समूह का विचारधारा है, यह पहली बार 2007 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने रखा था। ठीक है, लेकिन इस विचार को आगे विकसित नहीं हो सका क्योंकि चीन के ऑस्ट्रेलिया के दबाव के कारण ऐसा इसको विकसित नहीं हो पाया था, उस समय की बात है। लेकिन वर्ष 2017 में यह जो है, वर्ष 2017 की बात है कि भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान ने मिलकर के आपस में साथ आकर के एक चतुर्भुज, एक चतुर्भुज जो है गठबंधन का गठन किया है, जिसे QUAD समूह के रूप में जानते हैं। इसी सम, इसी समूह में, इसी सम्मेलन में भाग लेने के लिए हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर जी गए हैं, जिसमें उन्होंने चाइना को दो टूक में जवाब दिया है कि चाइना से भारत का संबंध बहुत अच्छा तो नहीं है, ठीक है, और किसी तीसरे देश को संबंध सुधारने में आगे बढ़ने की जरूरत भी नहीं है। अब थोड़ा सा चर्चा का विषय आ जाता है कि थोड़ा सा भारत और चाइना के संबंध में क्या रिलेशन है, उसको भी थोड़ा सा देखने का प्रयास करें। आइए देखते हैं। देखिए, भारत और चाइना के संदर्भ में क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं। आपको यह बात पता है कि जो भारत देश है ना, अगर हम अपने देश के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि बड़े पैमाने पर ये जो यहाँ से पाकिस्तान से लेकर के आप देखेंगे कि बड़े पैमाने पर जो भारत और चाइना का एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बाउंड्री है, क्योंकि आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है, फिर आप देखेंगे इधर नेपाल से भी बॉर्डर उसका लगता है, ठीक है, ऐसे फिर जम्मू कश्मीर, लद्दाख, ऐसे तमाम सारे क्षेत्रों के माध्यम से बांग्लादेश के बाद अगर किसी देश का अत्यधिक सीमा लगता है किसी अंतर्राष्ट्रीय संबंध में तो चाइना का लगता है। तो अगर हम परिचय की बात करें तो आप ध्यान रखेंगे इस बात को।
कि भारत और चीन के जो संबंध है ना, वो अत्यंत प्राचीन काल से है, ठीक है। और खास करके जो चाइना है, यह भारतीय विदेश नीति को बहुत प्रभावित किया है, ठीक है, क्योंकि भारत और चाइना जो है दोनों ही कई हजारों वर्षों पूर्व जो है पुरानी सभ्यता के उत्तराधिकारी रहे हैं दोनों देश, ठीक है। और खास करके इसमें आप जानते हैं कि जो चाइना है वो एक साम्यवादी कंट्री के रूप में है, लेकिन जो भारत ना गुट निरपेक्ष के रूप में, मैं विदेश नीति के संदर्भ में बात कर रहा हूँ, भारत एक विदेश नीति के रूप में, गुट निरपेक्षता के रूप में कार्य किया है, ठीक है। और सीमा के संदर्भ में आपको पता ही है कि बांग्लादेश के बाद दूसरी सबसे बड़ी सीमा चाइना के साथ लगता है भारत का, ठीक है। और इसमें जम्मू कश्मीर है, लद्दाख है, चीन और हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश जैसे राज्य का जो है सीमा चाइना के साथ लगता है। और अभी वर्तमान में जो चाइना के साथ एक विसंगतियां हैं वो खास करके सीमा विवाद के संदर्भ में ज़्यादा है, ठीक है, जिसके वजह से हमारे विदेश मंत्री ने बताया कि चाइना के साथ भारत का रिलेशन बहुत अच्छा नहीं है, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि जो एल है, एल के संदर्भ में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है, जो भारत और चाइना के बीच जो है एक प्रमुख मुद्दा है और मैकमोहन रेखा के द्वारा ये निर्धारित भी है, ठीक है। तो इस प्रकार भारत में तमाम सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसके साथ, जिसके वजह से चाइना का भारत के साथ संबंध खराब हुआ है। जैसे आप चाहे सीमा विवाद में ले लीजिए, चाहे आप जल विवाद भी ले सकते हैं। जल विवाद में आप देखेंगे कि कुछ भारतीय राज्य उन चार नदियों पर बहुत अधिक निर्भर है, ठीक है, जो जैसे ब्रह्मपुत्र नदी हो गया, ठीक है, ऐसी जो नदियां हैं उसमें क्या है, उधर के जो राज्य हैं बहुत ज़्यादा निर्भर हैं, जिसके वजह से जो है, और चाइना क्या है दिन प्रतिदिन उन नदियों पे बांध बनाया जा रहा है और पानी को मोड़ने के लिए बांध बनाने की दिशा में कार्य कर रहा है, ठीक है, जिससे क्या है कि भारत में एक बहुत बड़ी समस्याएं हैं कि अगर युद्ध की स्थिति बन जाए, क्योंकि चाइना एक विस्तारवादी कंट्री के रूप में कार्य ही कर रहा है, अगर ऐसी स्थितियां बन जाए तो कभी ऐसा हो जाए कि वो बनाए हुए बांध को तोड़ दे तो बड़े पैमाने पर एक त्रासदी आ सकता है, बाढ़ जैसी व्यवस्थाएं हो सकती है, जिसके वजह से ये सब चिंता का विषय है। अच्छा, इसके साथ साथ आप देखेंगे कि जो पीओके के माध्यम से, पीओके के माध्यम से जो सीपेक है, ठीक है, जो सीपेक गलियारा है, ठीक है, वह भी इस समय भारत और चाइना के संदर्भ में जो विसंगतियां है, जो मतभेद है, उसके लिए जिम्मेदार है, ठीक है। तो इस प्रकार कहने का तात्पर्य यह है कि हमारी जो रिलेशन है चाइना के साथ, वह एक दुर्भाग्यपूर्ण रिलेशन है, जो कि हमारे विदेश मंत्री जी ने ये बात रखा है, ठीक है। तो ये जो QUAD समूह था, इसके बारे में हमने चर्चा किया।